परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने मंगलवार के कार्यक्रम में। कल मैंने बात करी थी शनि और मंगल को लेकर के कि अगर वो किसी भी भाव में बैठे हों या उनकी युति किसी भी भाव में हो तो उसके वस्तुतः कैसे परिणाम आपको आपके जीवन में देखने को मिलेंगे। जैसे मैंने बात कही थी, व्यक्ति के अंदर स्वतंत्र विचारधारा लेकर के पैदा होता है, अपने आप को हमेशा ही कामों में मशगूल रखने वाला होता है, किसी की बात को बहुत ज़्यादा बर्दाश्त करने की क्षमता उसमें कम होती है, प्रतियोगिताओं में ज़्यादा हस्तक्षेप करता है, आगे बढ़ करके जीवन को जीना चाहता है, वैराग्य धारण करने वाला होता है, बहुत ज़्यादा किसी से मतलब नहीं रखने वाला होता है। dampatya भी उसका ठीक ठाक होता है, पत्नी बहुत ज़्यादा सुंदर ना मिले पर फिर भी पत्नी से प्रेम करता है। जीवन के आरंभ के तीस वर्ष जो होते हैं वो थोड़ी कठिनाई से युक्त होते हैं, पर जैसे ही व्यक्ति उस काल को पार कर जाता है उसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्धि को प्राप्त करने वाला होता है। पर बात दरअसल यहाँ ये है कि ये व्यक्ति के अंदर जीवटता का जो भाव है वो शनि और मंगल ही देते हैं। जो व्यक्ति थोड़ा अकर्मण्य है, थोड़ा कठोर है, अपने जीवन को लेकर के एकदम बिल्कुल निरुद्देश्य है, उसमें किसी भी प्रभाव का, किसी भी तरीके का बाह्य प्रभाव नहीं है, उसमें शनि और मंगल के प्रभावों को कम देखा जाता है। पर वस्तुतः अब हम इसी चीज को अगर समझते हैं कि जन्म kundali के लग्न में अगर ये बैठे हों, अब यह ये बात सिर्फ लग्न में देखनी है कि अगर किसी भी व्यक्ति की kundali के लग्न में शनि मंगल बैठे हों तो वो कैसे प्रभाव देंगे। आज के कार्यक्रम में हम मुख्यतया इसी विषय को समझेंगे। आइए कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का अर्थ भी बता दूंगा। आइए अब आपको विषय पे लेके आता हूं। कल मैंने जो आप लोगों को कार्यक्रम में बात बताई थी उसको लेकर के किसी भी तरीके का दिमाग में कंफ्यूजन मत रखिएगा। और आज भी जो बात बता रहा हूं, दरअसल आपको हर जगह पे शनि और मंगल के बारे में निगेटिव चीजें ज्यादा सुनने को मिलती हैं। ये बात मैं भी जानता हूं और ये आप भी जानते हो, पर वो जितना निगेटिव है वो क्यों है आज उसको मैं स्पष्ट करता हूं। एक बात समझिएगा, जो बुरा है, जो दुर्दांत है, जो परेशान करने वाला है, वो अगर चाहे कितना भी सुधर जाए, थोड़े से उसके प्रभाव तो बुरे होंगे ही। अब चूंकि कैटेगराइजेशन जो किया गया है ग्रहों का, उसमें अगर देवगुरु बृहस्पति चाहे कितने भी बुरे हों, कितने भी वो बुरे भाव के अधिपति हों, पर उनके नैसर्गिक कहने का मतलब क्या है? नैसर्गिक कहने का मतलब है वो स्वभावतः वैसा है। नैसर्गिक शुभ ग्रह का मतलब वो स्वभाव में शुभ ग्रह, मतलब उसके अंदर शुभता ज्यादा है। अगर वो निगेटिव भी होगा तो भी उसके अंदर के शुभत्व गुण आपको दिखने में और उसकी झलकें आपको मिल जाएंगी। पर जो बिगड़ा हुआ है उसके बिगड़ने के चांस ज्यादा हैं। जो पापक है उसके अंदर पाप प्रभाव ज्यादा है। तो बस यही जो पाप प्रभाव जो थोड़ा कम भी होता है वो भी इतना ज्यादा बलिष्ठ हो जाता है कि व्यक्ति को वो परेशान कर बैठता है। वस्तुतः अगर हम जैसे मान लीजिए आप दवाई जो खाते हो और जो जहर खाते हो, विष, विष कितना खाते हो? एकदम बिल्कुल कम, पर वो शरीर के शरीर के लिए तो हानिकारक ही होता है। दवाई भी हानिकारक ही है। जैसे सर्प के विष जो प्रोटीन ही होते हैं, अधिक मात्रा में जब शरीर में चला जाता है तो वो शरीर को शूट नहीं करता है। बस वही बात है। तो वास्तव में करा क्या जाता है, उससे अधिक तीव्रता वाली जो है वो जहर दे दी जाती है ताकि उस जहर को वो काट सके। यही बात है ना, मैं तो यही जानता हूं, इससे और भी तो कोई बात होती नहीं होगी। वस्तुतः बात यही है कि अगर janmkundali में मेष लग्न के, तुला लग्न के, मकर लग्न के, अब जरा विचार करिए तो तुला में शनि उच्च के होते हैं और मंगल में मकर उच्च, मंगल मकर में उच्च के होते हैं। शनि नीच के होते हैं मेष राशि में और मंगल नीच के हो जाते हैं कर्क राशि में। ये बात आप लोग जानते हैं। वस्तुतः यहां पे शनि और मंगल दोनों की उच्च राशियों का निर्माण अगर लग्न में हो रहा हो, अब बात फाइनली जो है वो उसके परिणाम बताऊं तो janmkundali में अगर लग्न में शनि की नीच राशि बनी हो और वहीं शनि बैठे हों, शनि की उच्च राशि बनी हो और शनि वहीं बैठे हों, मंगल की उच्च राशि बनी हो और मंगल वहीं बैठे हों, और उस पे अब ध्यान से समझिएगा, बहुत क्लियर वे में बोल रहा हूं, उस पे किसी अन्य ग्रह का जितना ही प्रभाव कम हो, जितना ही उस पे अन्य ग्रहों का प्रभाव कम हो, जैसे मान लीजिए अगर ये युति बिल्कुल असंतुष्ट नहीं है, संतुष्ट है। असंतुष्ट कब होगी, जरा निकट आइए और तब बताता हूं, यहां बैठिए। अगर असंतुष्ट ये भाव तब हो जाए जब इस पे अन्य कई ग्रहों का प्रभाव भी पड़े, तब मतलब जैसे एक बात बताऊं, आप हो यहां पे, अब आप पे कई लोगों का प्रभाव अगर पड़ेगा तो निसंदेह आप परेशान होगे और निसंदेह आपको वो चीजें प्रभावित भी करेंगी। अक्षुण होने का मतलब होता है किसी से अप्रभावित होना। और वस्तुतः अगर ये बात लग्न में बन जाए, इसे लग्न भाव कहा जाता है, तो अगर यहां पे एक नंबर लिखा हो, सात नंबर लिखा हो, दस नंबर लिखा हो और यहां पे अन्य किसी ग्रह की कोई दृष्टि ना हो, जैसे मान लीजिए गुरु यहां ना बैठे हो, क्योंकि गुरु यहां बैठेंगे, यहां बैठेंगे और यहां बैठेंगे तो लग्न को देखेंगे, क्योंकि जहां वो बैठते हैं वहां से पांचवी दृष्टि से लग्न को देखते हैं, जहां देखें बैठे हैं वहां से सातवीं दृष्टि रखते हैं, जहां वो बैठेंगे वहां से नौवीं दृष्टि रखेंगे। अब वहीं पे अगर raahu यहां बैठे हों, raahu यहां बैठे हों, raahu यहां बैठे हों, केतु यहां बैठे हों, केतु यहां बैठे हों, केतु यहां बैठे हों, तब ये ग्रह लग्न पे भी असर करेंगे। पर अगर ये बात ना होती हो कि कोई भी अन्य ग्रह लग्न पे ना देखता हो, तब उसके प्रभाव क्या रहेंगे, अब बताता हूं। अगर इसमें सिर्फ इस पे ध्यान दीजिए कि अगर यही तीन संख्या लग्न में लिखी हो तो क्या होगा। व्यक्ति नौकरी करने वाला होता है। ये शनि मंगल व्यक्ति को नौकरी दिलवा देते हैं, विशेषतया अग्निशामक यंत्रों के पास रह करके, भारी मशीनों के पास रह करके, राजा के निकट न रह के पर उसको वो रिपोर्ट करता हो, ऐसे पदों पे विभूषित हो जाए, वन विभाग में नौकरी कर ले, भारी संयंत्रों के पास रह करके नौकरी कर ले। बहुत ज्यादा नौकरी में प्राप्त पद प्राप्त की तरफ इसकी इच्छा नहीं होती है, वो व्यक्ति बहुत ज्यादा प्रमोशन नहीं चाहता, चलो ठीक है कोई बात नहीं है, उसको धन को संग्रहित करने का भाव भी बहुत ज्यादा नहीं होता। ये बात समझिएगा, बिल्कुल क्लियर बता रहा हूं। बहुत ज्यादा उसके दिमाग में धन के संग्रहण की इच्छा भी नहीं होती है। मैंने कल जो बात कही थी उसी तरीके से यहां भी पत्नी बहुत ज्यादा सुंदर न होते हुए भी व्यक्ति पत्नी को प्रेम करता है। अब यहां पे ये एक ही विवाह कराएंगे और उसी को अच्छे तरीके से चलाने वाले हो जाएंगे। अब चूंकि वो वहां पे शनि उच्च के हो गए ना, मंगल उच्च के हो गए ना, मंगल की मेल मेन राशि बन गई ना ये। अब मंगल के साथ अगर शनि बैठेंगे तो उनका नीचत्व भंग भी हो जाएगा, पर यहां पे तो मंगल नीच के हो नहीं रहे हैं, इसी वजह से यहां पे शनि मंगल का प्रभाव। अब आप सामान्यतया क्या जानते हो? आप सामान्यतया यही जानते हो कि भाइयों रे, अगर लग्न में जो शनि मंगल बैठे हैं तो वो आपका विवाह तुड़वाएंगे। ना जी, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, मैं गारंटी देता हूं ऐसा नहीं है। हां, उस पे अगर कई प्रकार के, अब जैसे वो कब हो सकता है, जब सप्तमेश बिगड़े हों, बिगड़ैल हों, नुकसानदायक हो, पापग्रह की राशि बनी हो, उस पर शनि मंगल raahu केतु का प्रभाव पड़ गया, उसके बाद वहां के अधिपति नीच हो, अस्त हो, कमजोर हो, दुखी हो, परेशान हो, पापकर्तरी में फंसे हो, तो ये स्थिति बनेगी। पर वस्तुतः ऐसा नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। विवाह एक ही होगा, संपूर्ण तरीके से चला। अब ऐसी स्थिति में हो सकता है कि पत्नी थोड़ी सांवली हो, व्यक्ति थोड़ा सांवला हो, बहुत ज्यादा लंबे और ऊंचे कद का ना हो, और संयमी नहीं होता, वो किसी भी चीज को लेकर के बहुत ज्यादा आशा नहीं रखता है, बहुत ज्यादा ना तो पैसे बचाने के चक्कर में रहता है, ना बहुत ज्यादा ही उसके भौतिक होने का, भौतिकवादी होने का कोई प्रभाव देखा जाता है। वो बस अपना काम नियमित रूप से करना चाहता है, पंक्चुअल होता है मंगल के कारण और कर्मठ होता है शनि के कारण। पंक्चुअल होना मतलब टाइम पे नौकरी पे जाना, और अनुशासित होने का काम शनि दे देते हैं। ये दो चीजें, व्यक्ति अब वहां पे उसके काम रुकेंगे भी नहीं। अब यहां पे आप लोगों को यह भी बात जानने की आवश्यकता है कि कोई आवश्यक नहीं है कि शनि लग्न में बैठ जाए तो आपका काम रुकेगा ना, रुकेगा नहीं, क्योंकि यहां पे वो उच्च के हो जाएंगे और वो मंगल भी उच्च के होंगे, तो दो ग्रह लग्न में उच्च के हो गए, साथ ही साथ शनि का नीचे तो भंग भी मंगल करेंगे। तो ऐसी स्थिति में ये अब यहां पे व्यक्ति का काम रुकने वाला नहीं होगा। अब यहां पे वो आपको क्या कहेंगे अब बताता हूं। वस्तुतः शनि और मंगल जब एक साथ बैठेंगे तो व्यक्ति के अंदर भौतिकवादिता की स्थिति को कमजोर करके निरुष्य निरुद्देश्य बना देंगे। बहुत ज्यादा उसके पास लंबे चौड़े उच्च आदर्श को रख करके चलने वाला होता है, पर उद्देश्य बहुत बड़ा नहीं होता। वो बहुत संतुलित होकर के जीवन जीना चाहता है, शांतचित्त होकर के जीवन जीना चाहता है, दार्शनिकता का भाव रख करके व्यक्ति जीवन जीना चाहता है। हाँ, वो प्रमोशन के लिए मेहनत करेगा, पर अगर नहीं मिलेगी तो कोई बात नहीं, चलो संतुष्टि का भाव रख करके वो अपने प्रभाव को विकसित कर लेता है। अब उसमें वो बहुत ज्यादा व्यवस्थित होने के लिए जितने पैसे उसके पास होते हैं, जितनी स्थिति होती है, जितना उसका प्रभाव होता है, उतने में ही अपना जीवन काटना चाहता है। बात समझ रहे हैं? ये दार्शनिकता का बोध है जो ये उसके उनकी kundali में लग्न में अगर बैठे हो तो ये बात कराती है। अब होगा क्या कि अब शनि चूंकि लग्न में बैठ गए और उच्च के हो गए, या मंगल के साथ बैठ गए, या मंगल के उच्च के होने के कारण यहां पे शनि भी बैठ गए, तो अब होगा क्या कि वास्तव में शनि जो होते हैं वो न्याय करवाने वाले ग्रह होते हैं। अब मंगल भी वहां बैठेंगे तो उसका प्रभाव अब यहां यह हो जाए कि व्यक्ति को अब तब तक वो चीज नहीं मिलेगी जब तक वो अपना संपूर्ण ना दे दे, क्योंकि वो इधर उधर तो है नहीं। न्याय करने वाला ग्रह केंद्रस्थ हो गया और लग्न में बैठ जाने पे किसी भी ग्रह का प्रभाव बढ़ जाता है। तो अब शनि आपसे ये कह रहे हैं कि जब तक तुम सौ नहीं दोगे तब तक मैं तुझे सौ नहीं दूंगा। पढ़ाई के दौरान अगर दिमाग विद्यार्थी का भटकेगा तो अंक पूरे नहीं मिलेंगे। अगर सी ए है, अपना काम सही से <clears throat> नहीं करेगा तो उसको उसके पास क्लाइंट कम आएंगे। अगर वो वकील है, तो उसके पास अब उसको अपने केस को स्टडी में ज्यादातर मेहनत के ऊपर से गुजारना होगा। किसी भी क्षेत्र में व्यक्ति नौकरी कर सकता है। यहां पे व्यवसाय वगैरह थोड़ा कम चलता है। व्यवसाय जो चलेगा भी तो शनि और मंगल के प्रभाव क्षेत्र में जो व्यवसाय आते हैं वो कर सकते हैं, पर उसमें नौकरी अगर व्यक्ति ज़्यादा जाने का प्रयास करे, किसी के अंडर में रह करके अगर काम करे तो ज़्यादा अच्छी बात हो सकती है। दूसरी बात, व्यवसाय करे तो कौन सा व्यवसाय करे तो बिल्डिंग मटेरियल का करे, लाइजनिंग का काम कर सकता है, एजेंट बन सकता है, ब्रोकर बन सकता है, उसके बाद जहाज वगैरह पे काम कर सकता है, मशीन और कल पुर्जों से संबंधित काम कर सकता है, कोडिंग डिकोडिंग का काम कर सकता है, किसी के प्रभाव में रह करके अपने जीवन को विकसित कर सकता है, जैसे उसके यहां नौकरी करके अपना जीवन बिता सकता है। एक ही बार पोस्ट उसको नहीं मिलती, पर प्रमोशन धीरे धीरे होते होते वो उच्चस्थ बन जाता है। अगर इसके अलावा कई अन्य राशियां यहां पे बन रही हो, जैसे कोई अन्य राशि बने, कर्क बन जाए, तुला के बाद और मेष और मकर के बाद धनु बन जाए, कुंभ बन जाए, मीन बन जाए, वृषभ बन जाए, मिथुन बन जाए, कन्या बन जाए, तो ये जो चीजें मैंने जो बताई ना, जैसे कि व्यक्ति संतोषी हो जाए, व्यक्ति पत्नी से प्रेम करे, वो सुंदरता का स्वाद लोलुप नहीं होता है, स्वाद से युक्त भोजन नहीं करना चाहता, शांत है और शांतचित्त होकर के किसी भी चीज को लेकर के संयमी होकर के जीवन जी लेता है। तो ये जो चीजें अगर अन्य राशियां बनेंगी, जैसे वृषभ बन जाए, कन्या बन जाए, मिथुन बन जाए, कुंभ बन जाए, धनु बन जाए, मीन बन जाए, तो वो थोड़ा थोड़ा कम होता है। अब वो चीजें थोड़ी कम हो जाएंगी, मतलब अब क्या होगा, तो अब उसके अंदर पंक्चुअलिटी थोड़ी नहीं होगी, अब वो पंक्चुअल थोड़ा कम होगा, अब वो संयमी थोड़ा कम होगा, अब वो भाग्यवादी ना होकर के अब वो अपने प्रभावों को विकसित करने के लिए किसी भी हद तक जाने का प्रयास करेगा। थोड़ा वो कमजोर भी हो सकता है, उसके मानसिक स्थितियों को कमजोरी से भी देखा जा सकता है, वो मन का कमजोर होगा, उसके निर्णय गलत हो सकते हैं, वो अपने ही गलत निर्णयों के कारण कई बार पश्चाताप भी करता है। बात को समझिएगा, बड़ी निकट आकर के आपको समझा रहा हूं। अपने ही निर्णयों के कारण उसके प्रभाव में कमजोरी होती है। अब कभी कभी वो कलुषित हो जाएगा। हमारे गांव में उसे ऐसा कहा जाता है कि दूसरों की बातों में तुरंत ही आ जाने वाला होता है। आपके ऊपर जल्दी ही किसी के प्रभाव के ऊपर या प्रभाव में आपको आते देखा जाता है। आप तुरंत ही किसी की बात में आ जाओगे, विश्वास कर लेते हो तुरंत, मतलब उसके अंदर अब प्रैक्टिकल ज्ञान थोड़ा कम हो गया।
मतलब उसके अंदर अब जो दार्शनिकता का भाव था वो कम हो गया। अब उसके अंदर जो भाग्यवादी स्थितियां थी, भाग्य पे भरोसा, प्रारब्ध पे भरोसा, कार्मिक हो जाना ज्यादा हो गया, ये बात दिखती है। अब यहां पे ये आपको अगर kundali में ऐसी स्थिति बनती है तो निसंदेह अब ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि अन्य कोई भी अगर राशियों का निर्माण जन्म kundali के लग्न में होता हो, शनि मंगल वहीं बैठे हों, तो ये सारी जो चीजें मैंने कार्यक्रम में आपको बताई हैं वो थोड़ी कम कम सी हो जाएंगी और वहां पे व्यक्ति अब प्रभावित करने की क्षमता वाला हो जाएगा। अब वो किसी भी चीज को आसानी से नहीं छोड़ेगा, अधिकारपूर्ण बात करेगा, अधिकार संपन्न बनना चाहता है, तुरंत ही प्रोग्रेस करना चाहता है, आसानी से किसी भी चीज को लेकर के संतोषी नहीं होगा। अब उसके पास संतोष वाली वृत्ति थोड़ी कम हो जाएगी। हाँ, ये बात है, बस इतनी सी बात थी। अब एक बात और है कि यहां पे शनि और मंगल जब लग्न में बैठेंगे तो ये बात बिल्कुल भी दिमाग से निकाल देने की बात है कि अब आप अगर अपने काम में थोड़े से कमजोर भी रहोगे तो आपको पूरे अंक नहीं मिलेंगे। अब यहां पे चूंकि शनि प्रभावी हैं, मंगल प्रभावी हैं, शनि का neechbhang हो रहा है, मंगल स्वराशि का बैठा है, तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति से वो संपूर्ण ऊर्जा पाएंगे तभी वो आपको फल देंगे, अन्यथा थोड़े कम। बात समझ में आ रही है? मतलब अगर ये स्थिति है तो व्यक्ति थोड़ा दैवीय प्रकोपों को मानने वाला, दैवीय प्रभावों में आने वाला, उच्च प्रासंगिकता को लेकर चलने वाला, जीवन में कभी भी ऐसी स्थिति आए, शनि मंगल raahu केतु की दशा, शनि और मंगल की दशा चले, raahu केतु नहीं, शनि और मंगल की दशा चले, तो व्यक्ति प्रैक्टिकल होकर के उसके जीवन में जैसे ही शनि और मंगल का प्रभाव बढ़ेगा, जैसे ही वो एक्टिव होंगे ग्रह, वो उसके अंदर प्रभाव करने की क्षमता में कमजोरी आ जाएगी, वो शांत हो जाएगा, एलोप हो जाता है, अलग रहता है, आइसोलेट होता है, व्यवस्थित रहना चाहता है, शांत होकर के जीवन को बिताना चाहता है। भाइयों से हो सकता है बहस हो जाए, झगड़ा हो जाए, फसाद हो जाए, तो उसमें वो लड़े नहीं, अपने आप को बोले भाई रे मुझे जो दे दोगे मैं उसी में अपना जीवन गुजारा कर लूंगा, मुझे बहुत ज्यादा किसी चीज की आवश्यकता नहीं, मुझे शांति चाहिए। अगर ये तीनों लग्न बने हो तो, अन्यथा वो लड़ेगा अपने अधिकारों के लिए। तो ये बात है। अब यहां पे होगा क्या कि जैसे ही शनि और मंगल की दशा आएगी, जो लोग जीवन में आएंगे आपके, जैसे तीस साल तक, चालीस साल तक आपके जीवन में जो लोग आएंगे, हो सकता है आपका वो लाभ लेते हों, पर जैसे ही शनि और मंगल की दशा आएगी, जैसे ही शनि और मंगल की दशा गुजरेगी, हो सकता है व्यक्ति के लाभ लेने वाले लोगों का प्रभाव कम हो जाए और व्यक्ति अपने अधिकारों को समझने वाला हो जाए। नहीं यार मुझे ऐसा नहीं करना था, नहीं मित्र मुझे ऐसा नहीं करना था, नहीं भाई मुझे ऐसा नहीं करना था, नहीं मेरे जितने भी निकट संबंधी हैं वो सब मुझे मेरा लाभ ले रहे हैं, इसलिए मुझे अब अलग रहना होगा। वास्तव में उसके उच्च दार्शनिकता का भाव तब जागृत होता है जब शनि लग्न में हो, उच्च के हो, स्वराशि के हो और मंगल के साथ बैठे हो। बात समझ में आ रही है? मैं ऐसे ही बके जा रहा हूं, समझ में तो आ रही है? आप ही से पूछ रहा हूं मैं। हाँ, तो ये बात यहां पे ये समझ लेने की बात है। वस्तुतः एक बात और बता दूं, सिर्फ शनि और मंगल प्रभाव में बुरे ही नहीं होते, ये तो आप भी जानते हो और मैं भी बहुत अच्छे से जानता हूं।
पर वस्तुतः हमें उनकी स्थिति को देखना होगा। अब ये जो चीजें मैंने बताई वो कब बहुत अच्छी और भी हो जाएंगी, जब ये युवा हों, उच्च के हैं, युवा भी हैं। अब ये और भी ज्यादा अच्छा कब हो सकता है, जब वो बिल्कुल ही किसी ग्रह की दृष्टिकोण से मुक्त हो, कोई भी ग्रह उस पर दृष्टिपात ना करता हो। अगर जो ग्रह देख भी रहा हो तो वो किसी अच्छे भाव का अधिपति हो, छठे आठवें बारहवें भाव के अधिपति से वो ग्रह मुक्त होना चाहिए, या किसी भी तरीके से वो इनके प्रभावों में ना आते हो। बस इतनी सी बात है। व्यक्ति का काम अच्छा चले, व्यक्ति बहुत ज्यादा प्रभाव विकसित करने वाला ना हो, शांत होकर के जीवन जी लेगा और बहुत ज्यादा संयमित होकर के संतुष्टिजनक स्थितियों में व्यक्ति काम करने वाला हो जाता है। पत्नी सुंदर ना रहे पर पत्नी का प्रेम मिलता रहे। अब यहाँ पे ये अलगाव पैदा नहीं करेंगे, ये ना सोच लेना कि यहाँ पे अब मेष के शनि बैठे हैं और तुला के बैठे हैं और मकर के बैठे हैं मंगल, तो यहाँ पे अब अलगाव होगा, ऐसा नहीं है। अब व्यक्ति समझदार होगा, अब व्यक्ति संतुष्टि संतुष्टि को प्राप्त करने वाला होता है, उसके प्राण पखेरु अच्छे से उड़ते हैं, वो संतोष में मरता है। ऐसा नहीं भटक रहा है, भटकी आत्मा नहीं होती है। हाँ, अन्य राशियों में बनेगी बात तो ऐसी चीजें होंगी। अब आने वाले दिनों में मैं किसी दिन आपको इस युति का प्रभाव दूसरे भाव में कैसा होता है वो बता दूंगा। मेरा प्रयास ये है ज्यादा कि आप लोग इसको समझें और वस्तुतः जहां पे बात अगर शनि के लग्न में हो जाने की होती है, वहां आपको एक ही बात ध्यान से समझने वाली हो जानी चाहिए, अब आप अन्याय नहीं कर सकते, अब आप न्याय के प्रतिमूर्ति हो गए हो और वहां पे आपको ज्योतिषीय ज्ञान, धार्मिक ज्ञान, पूर्वजों का जो प्रभाव है वो भी आपके अंदर विकसित होता है। व्यक्ति लंबा होगा, मजबूत होगा, स्थित होता है अपनी मानसिकता को लेकर के, प्रभाव से युक्त होगा, अपनी वाणी को लेकर के प्रभावित करने वाला होता है, उसकी वाणी का प्रभाव देखा जाता है और धन को लेकर के बहुत ज्यादा स्वाद लोलुप नहीं होता है। क्लियर है? समझ में आ गई बात? आप समझ भी गए होंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कार्यक्रम के आरंभ में बोलेगा श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के चौथे अध्याय के आठवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है? मैं जैसे मैंने कल ही बात कही थी कि सत्ता के शीर्ष पर जो लोग बैठे हैं, अगर उनका हस्तक्षेप धर्म के और धार्मिक कृत्य में ज्यादा होने लगे, अब कलयुग में कोई रावण तो होगा नहीं, रावण जैसे दस शेर वाले तो लोग होंगे नहीं, ऐसे ही लोग होंगे और ऐसे ही प्रभाव व्यक्ति का बढ़ेगा। तो होगा क्या कि वास्तव में धर्म इतना ज्यादा घोंच पोंछ हो जाएगा, कहने का मतलब यही बात है, इतना ज्यादा धर्म विघटित हो जाए, उसका विघटन हो जाए, पंथों में विभाजन की स्थिति आ जाए, सिख धर्म में कई मार्ग खुल जाएं, सनातनी धर्म में कई मार्ग खुल जाएं, प्रत्येक धर्म के कई पंथ हो जाएं, छोटे छोटे संख्या में लोग विभाजित हो जाएं। कहा जाता है भारतीय लोकतंत्र में जितने नेता हैं उतनी ही पार्टियां हैं। ये स्थिति बन जाए और कोई भी शीर्ष पर बैठे जो लोग हैं, जैसे जो वो धर्म से आते हों, राजनीति से आते हों, देश की सेवा के लिए आते हों, उसका प्रभाव कम हो जाए, राजा का मुकुट छत विछत हो जाए, वो प्रभाव शून्य हो जाए, गो माता खत्म हो जाए, गंगा नदी लुप्त हो जाए, शंख बजना बंद हो जाए, माता और बच्चे का प्रेम कम हो जाए, उसमें काम की अधिकता आ जाए, तो फिर मैं आ जाता हूं, तो फिर मैं आ जाता हूं, तो फिर मैं आ जाता हूं, आ जाता हूं हमेशा ही। तब तक ले इजाजत दीजिए। और तब तक मैं आता नहीं। और दरअसल एक बात और है, रुक के जाइए थोड़ा सा और बता दूं। वो आता तो नहीं है और ना तो कहीं जाता है। ये तो हम मूर्खों की बात है कि भगवान आ गए। अगर वो आना होता तो किसी और मार्ग से भी आ सकते थे। वस्तुतः जो हर जगह है वो ना तो कहीं आ सकता है और ना कभी जा सकता है। जब कण कण में भगवान हैं तो फिर वो क्यों आएंगे और क्यों नहीं आएंगे और क्यों वो जाएंगे, सोचने वाली बात है। जो सर्वस्व है, जो सर्वव्यापक है, वो ना तो कहीं जाता है और ना कहीं आता है। ये आपके मूर्खता और आपके विद्वता पे ये बात सिद्ध हो जाती है कि आप उसको अजन्मा मानते हो या फिर जन्म लेने वाला मानते हो। पक्की बात है। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कैसा लगा ये कार्यक्रम जरूर बताइएगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। बहुत बहुत नमस्कार।